कि अगर हम 10 बार भी पैदा होके आ जाएं तो हम उन जैसे नहीं बन सकते। आज अगर उनसे मेरी बात होती है तो मैं उनसे पूछता हूँ what you want to be, तो वो कहते हैं कि सर हम अभी सोच रहे हैं। तो आप मुझे बताएं कि आप कब सोचेंगे? किसी भी काम को जब हम एक बाकायदा तरीके से सर अंजाम देते हैं तो उसका फ़ायदा भी होता है, और अगर हम उससे एंटरटेनमेंट हासिल कर रहे हैं तो उससे भी हमें ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो जितनी भी छुट्टियाँ होती हैं बच्चों को समर वेकेशंस की, अगर उनको अच्छे से प्लान करके गुजारा जाए तो उसमें हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो सीख भी सकते हैं और अच्छे से एंजॉय भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि कैसे जो समर वेकेशंस हैं उनको हमारे स्टूडेंट्स प्रोडक्टिव और एंजॉयबल बना सकते हैं। तो चलते हैं पॉइंट नंबर 1 की तरफ, और वो है बुक्स। देखें, आपके कोर्स की जो किताबें होती हैं वो आपको थोड़ी बोरिंग लगती हैं क्योंकि उनमें ऐसी चीज़ें होती हैं जिनका प्रैक्टिकल लाइफ से जो लेना देना है वो बहुत कम होता है। लेकिन कई सारी ऐसी किताबें हैं जो बहुत इंटरेस्टिंग होती हैं। तो मेरे ख्याल से हर स्टूडेंट को कम से कम एक बार उन किताबों को पढ़ना चाहिए ताकि उसे पता चले कि ये जो आने वाली ज़िंदगी है वो कैसी होगी। तो मैं दो बुक्स सजेस्ट करूँगा सारे स्टूडेंट्स को। पहली है अल्केमिस्ट और दूसरी है एटॉमिक हैबिट्स। अब ये जो अल्केमिस्ट है ये बेसिकली एक नावल है और स्टूडेंट्स के लिए ये बहुत अच्छी किताब है, यानी आप इसको बहुत आसानी से पढ़ सकते हो। इसको पढ़ने के दो फ़ायदे होंगे। एक तो ये होगा कि आपको ज़िंदगी के बारे में पता चलेगा, आपको अपने फ्यूचर गोल्स के बारे में पता चलेगा, आपको पता चलेगा कि आपने ज़िंदगी को कैसे गुजारना है। दूसरा फ़ायदा ये होगा कि आपकी इंग्लिश स्ट्रॉन्ग होगी। अक्सर लोग क्या करते हैं कि समर वेकेशंस में बच्चों को इंग्लिश के कोर्सेज़ करवाते हैं, तो कोर्सेज़ से भी फ़ायदा होता है, लेकिन जो बुक रीडिंग से फ़ायदा होता है वो शायद कोर्सेज़ से नहीं होता। तो आप अल्केमिस्ट की बुक लें, ऑनलाइन ऑर्डर करें और उसको पढ़ें। जिस वर्ड का मीनिंग नहीं आता आपको वो ऑनलाइन किसी डिक्शनरी से देखें, उसकी प्रोनाउंसिएशन आपको ऑनलाइन मिल सकती है। उसको आप अपना टारगेट रखें कि आप उसको छुट्टियों में कंप्लीट करें, आप उसको अच्छे से प्रोनाउंस करें, उसके वर्ड्स के जो मीनिंग्स हैं उनको याद करें, और जो सेंटेंसेस आप समझते हैं, जो आप पेजेस पढ़ते हैं रोज़, उनको समझने की कोशिश करें। तो ये मेरे ख्याल से एक बहुत ज़बरदस्त स्टोरी है, एक नावल टाइप है और एक लाइफ लेसन है हर बच्चे के लिए। अब आते हैं एटॉमिक हैबिट्स पे। देखें, हर इंसान जो है ना वो अपनी आदत का मजमुआ होता है। अगर एक इंसान सिगरेट पीता है और एक इंसान एक्सरसाइज करता है तो अब दोनों की जो पहचान है वो मुख्तलिफ होगी। क्यों? क्योंकि दोनों की आदत मुख्तलिफ हैं। तो एटॉमिक हैबिट्स जो है ये बेसिकली हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर करती है कि आदत जो हैं वो कैसे हमारी ज़िंदगी को बेहतर बना सकती हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपको एक बात बताता हूँ कि अगर आप उठते सार अपना बेड ठीक करते हैं, यानी आप जैसे ही उठे आपने अपने बिस्तर को ठीक कर दिया। अब ये एक छोटी सी हैबिट है, अब इसका आपकी प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत बड़ा फ़ायदा है। अब अक्सर लोगों को जब ये बात बताई जाती है तो वो यकीन नहीं करते कि ये कैसे हो सकता है। तो अटामिक हैबिट्स में आपको ये बताया जाएगा कि कैसे आपकी छोटी छोटी आदत इकट्ठी होकर आपको एक बड़ी कामयाबी दिला सकती हैं। और Habits Developement पे one of the best book है पूरी दुनिया की, जो कि हर बच्चे को पढ़नी चाहिए ताकि उसका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि ये जो छोटी छोटी आदतें होती हैं, जो छोटा छोटा डिसिप्लिन होता है, रोज़ सुबह उठना, अपने बेड को सही करना। अब studentlife में क्या होता है कि अगर हम बच्चे को कहते हैं कि यार अपनी टाई ठीक कर लो, वो बोलेगा सर टाई ठीक करने से क्या हो जाएगा। तो आपको इन सारे क्वेश्चंस का आंसर उस बुक में मिलेगा कि छोटे छोटे जो डिसिप्लिन हैं इनका आपकी प्रैक्टिकल लाइफ से क्या लेना देना है और आप कैसे अपने आप को एक बेहतर और कामयाब इंसान बना सकते हैं। अब आते हैं टिप नंबर 2 की तरफ और वो है सॉफ्ट स्किल्स। देखें, अब इस दौर में जो लोग हार्ड स्किल से पैसा कमा रहे हैं वो कम है as compare to soft skill. मिसाल के तौर पे मैं कहता हूँ एक सॉफ्ट स्किल है प्रोग्रामिंग। अब ये कंप्यूटर में होती है, यानी ये हार्ड नहीं है, लॉजिकल थिंकिंग होती है, कंप्यूटर में आप कोड करते हैं। अब लोग इससे मिलियन और बिलियन डॉलर्स कमा रहे हैं। इवन के जो दुनिया का अमीर तरीन इंसान है बिल गेट्स, उसने सारा पैसा कहाँ से कमाया है? कोडिंग से। उसने माइक्रोसॉफ्ट बनाया और वहाँ से कमाया। यानी कि सॉफ्ट स्किल से एक बंदा दुनिया का अमीर तरीन इंसान बन गया। तो कभी भी हम जो सॉफ्ट स्किल्स हैं उनकी इंपॉर्टेंस को डिनाई नहीं कर सकते। और मैं इस बात पे बहुत ज़्यादा जोर देता हूँ कि जो भी हमारे बच्चे हैं वो पढ़ें लिखें, जो जिस प्रोफेशन में भी उनको जाना है वो जाएँ, लेकिन उनको एक आध सॉफ्ट स्किल अच्छी आनी चाहिए, वो उसमें एक्सपर्ट हों। और उसमें एक्सपर्ट बनने का क्या तरीका है? कुछ लोग कहते हैं कि सर हमने कोडिंग सीखनी है, कोई अच्छा इंस्टीट्यूट बताएं। अब यकीन करें, आपको जिस लैंग्वेज में भी कोडिंग सीखनी है उसके hundreds and thousands of lecture पड़े हैं यूट्यूब पे। आप सिर्फ जाके लिखो how to start coding और फिर सब्र से लगे रहो। यानी ऐसा नहीं होता कि आप पहले दिन में ही जाके कोडिंग स्टार्ट कर दोगे। सब्र से आपको हो सकता है स्टार्ट में अच्छा ट्विटर भी ना मिले, आप सर्च करते रहोगे, 3-4 दिन सर्च करोगे, आपको एक अच्छा अपनी ज़ुबान में, उर्दू में या इंग्लिश में जो भी आपको अच्छा लगता है उसमें एक ट्विटर मिल जाएगा यूट्यूब पे, उसकी वीडियोस पड़ी होंगी, उनको फ्री में यूज़ करें, सीखें, वो जो कह रहा है वो काम करें, उसको समझने की कोशिश करें, उससे मेहनत करें। और सेम इसी तरह आपको डिज़ाइनिंग सीखनी है, आपको कॉपी राइटिंग सीखनी है, आपको कंटेंट राइटिंग सीखनी है, आपको वीडियो एडिटिंग सीखनी है, आपको फिल्म मेकिंग सीखनी है, फोटोग्राफी सीखनी है, जो भी चीज़ सीखनी है, हर एक चीज़ के बहुत अच्छे ट्यूटोरियल्स और ऐसे ऐसे टीचर्स हैं कि आप हैरान हो जाएंगे। मिसाल के तौर पे GFX mentor है, अब ग्राफिक डिज़ाइनिंग उन्होंने इतने अच्छे से सिखाई है और जितने भी टूल्स हैं उनको इतने अच्छे से सिखाया है कि शायद ही कोई जो आपका लाइव इंस्टीट्यूट होगा वो आपको ये चीज़ें सिखा पाएगा। यानी यूट्यूब पे जो डेटा पड़ा है वो बहुत अच्छा है, और अगर आप किसी इंस्टीट्यूट में जाके ये सारी चीज़ें सीखते हो तो वहाँ पे आपको इतने कॉम्पिटेंट ट्यूटर्स नहीं मिल सकते। तो सॉफ्ट स्किल की इंपॉर्टेंस को मद्देनज़र रखते हुए जो भी आपके पास टाइम है, 1 महीने है, 2 महीने है, उनमें आप कम से कम बेसिक्स तो सीख सकते हैं। आपके पास इंटरनेट हो, कंप्यूटर हो, अब ये तो हर बच्चे के पास ही होता है आजकल के दौर में, या फिर आपके पास मोबाइल तो होता ही है। तो अपने टाइम को वेस्ट ना करें, बस कुछ ना कुछ ज़रूर करें। यह है टिप नंबर 2। अब चलते हैं टिप नंबर 3 की तरफ, और वो है हार्ड स्किल्स। अब देखें, कुछ बच्चों के पास ये सारी सहूलतें नहीं होती, या वो कहते हैं कि जी हमें लैपटॉप के सामने हम बैठ ही नहीं सकते, हमारी कंप्यूटर के साथ लगती ही नहीं है। तो उनके लिए हैं हार्ड स्किल्स। अब हार्ड स्किल्स जो हैं ये तो ज़ाहिर सी बात है किसी बंदे के पास जाके सीखी जा सकती हैं। हार्ड स्किल में जो सबसे बेस्ट है मेरे ख्याल से स्टूडेंट्स के लिए वो है ट्यूशन। आप ऐसा करें कि जो आपके जूनियर्स हैं, आप जिस भी मोहल्ले में गांव में रह रहे हैं, वहाँ पे जो आपके जूनियर्स हैं आप उनको ट्यूशन्स दें। स्टार्ट में फ्री में दें, स्टार्ट में फ्री में दें, लेकिन with the passage of time उनसे आप चार्ज करना शुरू कर दें। कितने लोग हैं उन्होंने अपना कैरियर ऐसे डेवलप किया है। मैंने खुद अपना कैरियर ऐसे डेवलप किया था कि मैं बहुत शुरू से 2015 से ट्यूशन्स पढ़ाने लग गया था, और जितना भी मेरा सेटअप है वीडियोग्राफी का वो मैंने वहीं से पैसे कमा के बनाया था। तो हमारे लिए सबसे बेस्ट सोल्यूशन ये होता है। मिसाल के तौर पे अब मुझे इंटीग्रेशन आती है सेकेंड ईयर की, तो मैं सेकेंड ईयर के बच्चों को इंटीग्रेशन सिखाऊंगा और उनसे पैसे लूँगा। आप ये काम कर सकते हैं, आप 9th में पढ़ते हैं, आप 8 वाले बच्चों को पढ़ाएँ, 8 में पढ़ते हैं 7 वाले बच्चों को पढ़ाएँ, या किसी ऐसी अकेडमी में चले जाएँ, वहाँ पे उनको बताएं कि जी मैं पढ़ाना चाहता हूँ। स्टार्ट में आपको बहुत थोड़े पैसे मिलेंगे, लेकिन एक स्किल डेवलप होना शुरू हो जाएगी। ये सबसे बेस्ट स्किल है स्टूडेंट्स के लिए। उसके बाद टेलरिंग है। अब कितने सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको मैं पर्सनली जानता हूँ, वो कपड़े सिलाई कर सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त स्किल है। घर बैठ के आप अपने घर में बैठ के ऑर्डर्स ले सकते हैं, अपने मोहल्ले से पैसे कमा सकते हैं। उसके बाद है ऑटोमोबाइल या फिर जो बाइक का इंजीनियर होता है, यानी जो उन्हें ठीक करता है। अब देखें, ये ऐसी स्किल है जो कभी ख़त्म नहीं होने वाली। अब हर जगह पे आपको बाइक मैकेनिक की ज़रूरत पड़ती है, आपको ऑटोमोबाइल मैकेनिक की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर हमारा बच्चा 1-2 महीने किसी जगह पे लगा आता है और वो बाइक की कुछ मोटी मोटी चीज़ें सीख लेता है तो ये फ़ायदेमंद चीज़ है। तो अगर हमारा बच्चा किसी एक दुकान में जाके या किसी वर्कशॉप में जाके 1-2 महीने छुट्टियों के गुजार आता है तो इसमें क्या गलत बात है? एक तो वो वहाँ पे ये सीखेगा कि यार प्रैक्टिकल लाइफ होती कैसी है, पैसा कमाना कितना मुश्किल काम है, उसको वैल्यूज़ का पता चलेगा, उसको पैसे की अहमियत का पता चलेगा। और दूसरा ये है कि वो एक काबिल इंसान भी बनेगा, यानी उसको कुछ ना कुछ हुनर आ जाएगा जो बाद में वो अपने लिए भी यूज़ कर सकता है और औरों को भी फ़ायदा पहुंचा सकता है। बिल्कुल इसी तरह आप जो इलेक्ट्रीशियन का या जो सैनिटरी का काम होता है ये कर सकते हैं, किसी सीनियर प्लम्बर के साथ अटैच हो जाएं 1-2 महीने के लिए, या फिर इलेक्ट्रीशियन के साथ अटैच हो जाएं, उसके हेल्पर बन जाएं। तो अगर आप सीखने वाले हैं तो 1-2 महीनों में आप इन दोनों कामों की, यानी प्लम्बिंग की और जो इलेक्ट्रीशियन का काम है, इनकी बेसिक सीख सकते हैं। और भी कई सारी हार्ड स्किल्स हैं, लेकिन ये वो हैं जो जनरल हैं, यानी जो हर जगह पे यूज़ होती हैं। और इनका सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होगा, एक तो आपका टाइम अच्छी जगह पे इन्वेस्ट हो रहा है और दूसरा ये है कि आपके पास एक स्किल भी आ रही है। टिप नंबर 4 है इस्लामिक हिस्ट्री। देखें, बीइंग ए मुस्लिम, हमारे बच्चों को ये नहीं पता था कि हमारे जो आबाओ अजदाद थे वो कौन थे, कैसे थे। इवन कि मैंने यूनिवर्सिटी लाइफ के बाद आके इस्लामिक हिस्ट्री को थोड़ा सा पढ़ा तो मेरी आंखें खुली कि यार हमारे जो आबाओ अजदाद थे वो कैसे थे। आप यकीन करें कि ऐसे ऐसे लोग आए दुनिया में कि अगर हम 10 बार भी पैदा होके आ जाएं तो हम उन जैसे नहीं बन सकते। जब हम उन्हें पढ़ते हैं, जब हम दुनिया के और लीडर्स को पढ़ते हैं और फिर उनका कंपैरिजन करते हैं, तो हम कहते हैं कि हमारे आबाओ अजदाद का तो कोई मुकाबला ही नहीं है। मिसाल के तौर पर मैं आपको कहता हूँ कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अगर आप उनके दौरे खिलाफत को पढ़ो सही अच्छे से तो उन जैसा लीडर क़यामत तक नहीं आ सकता। यानी ये हमारे आबाओ अजदाद थे और हमें बीइंग ए मुस्लिम हमें पता होना चाहिए कि यार हमारे आबाओ अजदाद कैसे थे, कौन थे। इसी तरह जो चारों खुलफ़ाए राशिदीन हैं, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर है, जो इस्लामिक हिस्ट्री है, उसमें आप कोई ऐसी किताब उठाएं जो नॉन कंट्रोवर्शियल हो, यानी जो आपको किसी एक ख़ास सेक्ट या मज़हब की तरफ ना लेके जाए बल्कि एक जनरल हो, जो आपको तफरक़ात में ना लेके जाए बल्कि एक जनरल बीइंग ए मुस्लिम वाला कॉन्सेप्ट दे और आपको पॉजिटिव चीज़ें सिखाए, तो मेरे ख्याल से आप उससे बहुत सीख सकते हैं। और अगर आप अर्ली एज में ये चीज़ें पढ़ते हैं तो आपके अंदर जो बिलीफ है, जो ईमान है, जो आपका एक अंदर से वर्किंग सिस्टम है, वो इतना स्ट्रांग हो सकता है, आपके विजन्स इतने क्लियर हो सकते हैं कि आपको आने वाली ज़िंदगी में उससे बहुत बड़ा फ़ायदा हो सकता है। और टिप नंबर 5 है फ्यूचर गोल्स। अक्सर स्टूडेंट्स मैं पूछता हूँ what you want to be. बहुत कम लोग मुझे इसका आंसर देते हैं और जो देते हैं वो भी अच्छा नहीं देते, यानी वो किसी दूसरे से सुनेंगे, डॉक्टर, इंजीनियर या फ़ौज में जाना है या आर्मी में जाना है, और वो वही बताएंगे कि मैंने ये काम करना है। बहुत ही रेयर स्टूडेंट्स होते हैं जिन्होंने सोच के, खुद से सोच के ये डिफ़ाइन किया होता है कि यार मैंने ये काम करना है, और वही कामयाब होते हैं। जो दूसरों को फॉलो कर रहे होते हैं वो कामयाब नहीं होते। और कई सारे तो ऐसे होते हैं जो कहते हैं सर अभी तो हमने सोचा ही नहीं है, तो आप कब सोचेंगे? इवन के कई स्टूडेंट्स से मैंने 3 साल पहले पूछा था what you want to be, आज अगर उनसे मेरी बात होती है तो मैं उनसे पूछता हूँ what you want to be, तो वो कहते हैं कि सर हम अभी सोच रहे हैं। तो आप मुझे बताएं कि आप कब सोचेंगे? ये ऐसे है बिल्कुल कि आप एक रास्ते पे चल के जा रहे हो और कोई आपसे पूछता है कि आप किधर जा रहे हो, आप उसे कहते हो कि ये तो नहीं पता, बस मैं सोचता हूँ कि मैंने किधर जाना है, लेकिन साथ में आप चल भी रहे हो। तो ज़िंदगी इस तरह है, यानी आपके रात और दिन गुजर रहे हैं, आपकी उम्र गुजर रही है और आपको पता नहीं है कि आप जा किधर रहे हो। मेरे ख्याल से ये बहुत सीरियस पॉइंट है कि आप करना क्या चाहते हैं ज़िंदगी में। आपके पास एक गोल, विजन या डायरेक्शन का होना बहुत ज़रूरी है। तो इन जो 2 महीने हैं, 3 महीने हैं स्टूडेंट्स के पास, तो कम से कम हमें ये तो सोचना चाहिए कि हमें क्या करना है। अब फ्री टाइम होता है, पढ़ाई का इतना बोझ नहीं होता, पेपर्स की टेंशन नहीं होती, तो आप यूट्यूब से मदद लें, लेक्चर्स सुनें, देखें, ख़ुद अपने अंदर की आवाज़ को सुनें कि यार मैं क्या बनना चाहता हूँ, क्या करना चाहता हूँ, कौन सी चीज़ें हैं जिनमें मुझे खुशी होती है, जिनमें मुझे सुकून मिलता है, और कौन सी चीज़ें हैं जो मुझे डिप्रेशन की तरफ लेकर जाती हैं। मैं अगर क्या बन जाऊँ तो मुझे रिग्रेट नहीं होगा ज़िंदगी में मैंने वो काम नहीं किया। मैं अगर क्या चीज़ हासिल कर लूँ तो मुझे सारी ज़िंदगी कोई रिग्रेट नहीं होगा कि मुझे और सारी चीज़ें नहीं मिली, मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
तो फ्यूचर गोल्स का सेट करना बहुत ज़रूरी है, जो कि हमारी जनरेशन में बिल्कुल भी नहीं है। थोड़ी सी मैं टिप्स दे देता हूँ कि आप कैसे सेट करोगे। सबसे पहले तो आप अपना 5 ईयर गोल सेट करो। पहले तो ज़िंदगी का गोल होता है कि आप ज़िंदगी में क्या करना चाहते हो, वो तो एक बड़ी बात है। यानी वो तो अब मैं अगर इस बारे में बात कर रहा हूँ तो अभी तक मैं क्लियर है, लेकिन इतना क्लियर नहीं होता, with the passage of time ये चीज़ें क्लियर होती हैं। तो आप ऐसा करें कि अपने 5 ईयर का गोल लिखें कि 5 ईयर्स के बाद आप अपने आप को कहाँ देखते हो। फिर उसके बाद आप ये देखो कि ये जो मैंने गोल लिखा है 5 ईयर्स का, अब मैं ईयरली बेसिस पे इसकी तरफ कैसे जा सकता हूँ। फिर आप उसको पैचेस में डिवाइड कर लो। फिर उसके बाद ईयरली गोल्स को आप डिवाइड करो मंथली गोल में कि यार ये जो मेरा ईयरली गोल है ये मुझे कैसे हासिल होगा कि मैं हर मंथ में ये चीज़ अचीव करूँगा तब जाके 12 मंथ्स के बाद मेरे पास ये चीज़ आएगी। और जब आप उसको मंथली बेसिस पे डिवाइड कर लोगे फिर आप उसको वीकली बेसिस पे लेके आओ कि अगर मैं हर वीक के एंड पे ये वाले रिजल्ट्स अचीव करता हूँ तब मेरा जो मंथली टास्क है वो कंप्लीट होगा। और फिर आप उसको डेली बेसिस के ऊपर लेके आओ कि अगर मैं डेली का ये जो टास्क है ये कंप्लीट कर लूँ, इसका मतलब है कि मेरा वीकली टास्क कंप्लीट होगा, इसका मतलब है कि मेरा मंथली टास्क कंप्लीट होगा, इसका मतलब है कि मेरा ईयरली टास्क कंप्लीट होगा। और अगर मेरा ईयरली टास्क कंप्लीट हो रहा है तो इसका मतलब है कि 5 ईयर्स के बाद जो मैंने गोल अचीव करना है इंशाल्लाह वो अचीव हो जाएगा। तो इस तरह आप अपनी गोल सेटिंग कर सकते हैं। और अगर मैं एक स्टूडेंट होता और मुझे उस दौर में ये सारी बातें पता चल जाती जो टाइम मैंने ज़ाया किया था, तो आज मैं कहीं और होता, अपनी ज़िंदगी में और ज़्यादा आगे होता, और ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ें कर रहा होता, पॉजिटिव सोच रहा होता। लेकिन आप खुश नसीब हैं अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं कि आपको आज ये चीज़ें पता चल रही हैं। अब इन पे अमल करें और अपनी ज़िंदगी को संवारें। अल्लाह हाफ़िज़।